इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष तौकीर रजा ने कल जो बयान दिया उसके ऊपर तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं अब आने लगी हैं। तौकीर रजा ने साफ तौर पे कहा था कि Hindu Rashtra के लिए जो बातें करते हैं उनके ऊपर राष्ट्रद्रोह होना चाहिए, ऐसा केस उन पर लगना चाहिए और आने वाले समय में मुस्लिम राष्ट्र की भी बात हो सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को को लेकर के भी उन्होंने टिप्पणी की। इस पर बातचीत करने के लिए साजिद रशीदी साहब हमारे साथ में हैं, जो कि इमाम एसोसिएशन से ताल्लुक़ रखते हैं। आ, सर, ये बताइए कि किस तरह से इस बयान को देखते हैं, क्या आप इस बयान की भर्त्सना करते हैं या सपोर्ट करते हैं?
देखिए, माजी में देश में जो हालात रहे हैं, आपको याद होगा एक तंजीम थी SIMI, Islamic Movement of India. Congress ने उसको इसलिए ख़त्म कर दिया क्योंकि वो मुस्लिम राष्ट्र की बात करती थी, मुस्लिम स्टेट बनाने की बात करती थी, और उनके सैकड़ों लोग आज भी जेल में हैं। अभी बीजेपी ने हाल ही में पीएफआई को बैन किया क्योंकि वो मुस्लिम राष्ट्र बनाने की बात करती थी, मुस्लिम स्टेट पर बात करती थी। आज जब Hindu Rashtra की बात खुले मंचों से हो रही है और बीजेपी का नेता हो या कोई हिंदू धर्म गुरु हो, वो खुले मंचों से इस बात को कर रहे हैं कि साहब आप मुझे मेरा सपोर्ट करो, मैं आपको Hindu Rashtra दूंगा। तो ये इस तरह की जो बातें हैं, इसमें दो बातें मैं कहना चाहता हूँ। या तो आप अगर मुसलमानों पर इस तरह की कार्रवाई करना चाहते हैं या की है आपने, तो इन हिंदू लोगों पर क्यों कार्रवाई नहीं हो रही जो Hindu Rashtra की मांग कर रहे हैं? इन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि इंसाफ तो यही है। और अगर उन पर, इन पर कार्रवाई नहीं कर रहे हैं तो आपने इन दोनों तंजीमों को बैन क्यों किया है? कुछ लोग कहते हैं कि साहब उनकी गतिविधि जो है मुस्लिम मुखालिफ, देश के मुखालिफ थी। आप मुझे बताइए, जो चाकू छुरी तेज़ करने की बात करता है कि गला काटने के काम आएगा, जो मुसलमानों को मंचों से मारने काटने की बात करते हैं, जो मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, वो क्या देश के हक में है? वो देशद्रोही नहीं है? उनको भी तो देशद्रोही कहना चाहिए। अगर पीएफआई के लोग बैठकर ये मंसूबा बनाते हैं कि साहब हमें लड़ाई करके, जंग करके, जिहाद करके ये मुस्लिम राष्ट्र बनाना है, तो आप क्या कर रहे हैं? आप बताइए क्या कर रहे हैं? आप भी तो यही कर रहे हैं, मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर रहे हैं, मंचों से मारने काटने की बात कर रहे हैं। कोई कहता है चाकू छुरी तेज़ कर लो, कोई कहता है कि नारियल जिस औजार से काटा जाता है उसको तेज़ करके रखो, और कोई ये कहता है कि हर घर के अंदर जो है बंदूक और चाकू छुरी होना चाहिए। और बजरंग दल तो यहाँ तक आ गई कि उसने फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर जो है रिवाल्वर तक बेचना शुरू कर दिया।
और कह रहे हैं कि अपने घरों में रखो। तो मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि इस्लामिक मूवमेंट ऑफ इंडिया और पीएफआई जो लड़ाई झगड़ा करके इस्लामिक राष्ट्र बनाना चाहते थे, उनमें और उनमें क्या फ़र्क है, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा है। तो मौलाना तौकीर रजा ने जो बात कही है उसमें मैं समझता हूँ किसी तरह का कोई मतभेद नहीं है, बिल्कुल सही बात है। आप अगर इंसाफ करना चाहते हैं तो इन पर भी कार्रवाई कीजिए, और अगर आप इन पर कार्रवाई नहीं कर सकते तो उनको भी छोड़िए, उनको भी
तो मतलब हम ये कहें कि साजिद रशीदी साहब आप भी मानते हैं कि मुस्लिम राष्ट्र की मांग उठ, उठने वाली है या उठ सकती है?
नहीं। देखिए, असल में क्या है कि कॉमन सेंस है ये। अगर कोई हिंदू है तो वो हिंदू राष्ट्र की बात करेगा। आपने देखा जब एक बड़ा जहाज़ जो है आर्मी बेड़े में आया और राजनाथ जी वहाँ गए, उसका उद्घाटन किया, तो आपने देखा उसके ऊपर ओम लिखा। कुछ लोगों ने उस वक्त सवाल किया कि साहब ये तो मिनिस्टर हैं, इनको तो ऐसा नहीं करना चाहिए। मैंने कहा कि ये हिंदू भी तो हैं, अगर कोई मुस्लिम मिनिस्टर होता तो हो सकता है वो अल्लाह लिखता, क्योंकि ये तो अपनी आस्था है। आदमी पूजा पद्धति जो करता है अपनी आस्था के मुताबिक करता है। तो हिंदू अगर हिंदू राष्ट्र की बात करता है तो मुसलमान भी तो मुस्लिम राष्ट्र की बात कर सकता है। ये मेरी सोच क्यों नहीं हो सकती? अगर ये सोच बागेश्वर धाम के पुजारी की हो सकती है, पंडित की हो सकती है, महामंडलेश्वर की हो सकती है, तो साजिद रशीदी की ये सोच क्यों नहीं हो सकती कि ये मुस्लिम राष्ट्र होना चाहिए? क्या कमी है इसमें, इसमें क्या खराबी है? चूंकि संविधान तो मुझे अधिकार देता है और अभिव्यक्ति की आज़ादी भी है, लेकिन मैं ये कहता हूं कि अभिव्यक्ति की आज़ादी अगर देश को तोड़ने के लिए हो तो मैं उसको अच्छा नहीं मानता।
तो आप नहीं मानते कि अखंड अखंड भारत और देश संविधान से चलना चाहिए?
नहीं, अखंड भारत तो ये ले भी नहीं सकते, और अखंड भारत ये क्या कोई भी नहीं ले सकता। अगर हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब मिलकर लड़ें तो भी अखंड भारत नहीं हो सकता। अखंड भारत पता कहाँ तक है? इराक, ईरान, काबुल तक, ये सारा अखंड भारत में आता है जो मुगलों ने दिया था।
काबुल तक।
इनकी तो हिम्मत भी नहीं है।
बात तो उसी की हो रही है, अखंड भारत की।
अरे सवाल ही पैदा नहीं, सपने देखना कोई बुरा नहीं है। ये पाकिस्तान को ही ले लें, साजिद रशीदी सबसे पहले साथ में होगा, चलिए पाकिस्तान से लड़ते हैं। मैं देखता हूँ बागेश्वर धाम के महामंडलेश्वर कितना सामने आते हैं, दुम दबा के भाग जाएंगे। चूंकि जंग आज़ादी में देखा है हमने, जंग आज़ादी में हमने यही तो देखा है कि हिंदू मुस्लिम सब ईसाई सब लड़ रहे थे, लेकिन आज जो राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट बांट रहे हैं, आज जो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं, ये उस वक्त में बिलों में घुसे हुए थे और ये उस वक्त में ये इन्होंने जो है सरकार बना ली थी बाकायदा अलग बैठकर।
लेकिन अपनी बात रखना सही है, उसको सही तरीके से रखा जा सकता था। जिस तरह से तौकीर रजा ने बयान दिया है उसी पे हम लोग आते हैं वापस। और उन्होंने एक बड़ा ही आपत्तिजनक टिप्पणी की, मैं बोल नहीं सकता उसको, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के। क्या आपको लगता है इस तरह की भाषा, इस तरह की बात कहना एक खुले मन से ठीक है? इससे संप्रदाय में भड़काऊ भाषण इस जो होते हैं उससे लोगों की आस्थाएं आहत नहीं होती या उनके अंदर गलत विचार नहीं जाते?
देखिए, प्रधानमंत्री जी एक संवैधानिक पद पर हैं और हमारे देश के लिए प्रधानमंत्री का एक बड़ा मकाम है। प्रधानमंत्री के लिए या किसी भी मिनिस्टर के लिए जो संवैधानिक उससे चुनकर आया है, मैं समझता हूँ कोई गलत टिप्पणी करना मुनासिब नहीं है, नहीं करना चाहिए। ये अलग बात है कि प्रधानमंत्री मुसलमानों के लिए क्या कहें कि कपड़ों से पहचाने जाते हैं या मॉब लिंचिंग पर ना बोलें, मुसलमानों के साथ जो कुछ जुल्म हो रहा है उस जुल्म पर ना बोलें प्रधानमंत्री, ये बिल्कुल अलग विषय है। लेकिन फिर भी हमें अमर्यादित टिप्पणी जो है कोई प्रधानमंत्री पर नहीं करनी चाहिए। रही बात Hindu Rashtra और मुस्लिम राष्ट्र की, वो हर आदमी का एक अधिकार है, सोच सकता है, बोल सकता है, कह सकता है, लेकिन उसमें ऐसी गतिविधि ना हो जो राष्ट्र के खिलाफ हो।
साजिद रशीदी को मुस्लिम राष्ट्र चाहिए कि नहीं चाहिए, ये बताइए।
नहीं, अगर Bageshwar Dham के महामंडलेश्वर को Hindu Rashtra चाहिए तो साजिद रशीदी को भी मुस्लिम राष्ट्र चाहिए। अगर अगर वो अपने बयान को वापस लेने माफ़ी मांग लें तो मैं दो बार माफ़ी मांगने को तैयार हूँ।
ठीक है, तो कुल मिलाकर के अब इस बात पर बहस शुरू हो चुकी है, तमाम जगहों से बयानबाजी भी आ रही है। आ, कोई मुस्लिम राष्ट्र की बात कर रहा है, कोई हिंदू राष्ट्र की बात कर रहा है, तो कोई ये कह रहा है कि ऐसे बयानबाजी करने वालों पर राष्ट्रद्रोह का केस भी लगना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट राकेश रावत के साथ सैयद आमिर हुसैन, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।